Students, master in mathematics आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। तो अब हम लोग जो लेक्चर हमारा छूट गया था उसको कंटिन्यू करते हैं, जिसमें हम लोग पढ़ रहे थे कि जो statements हैं वो कौन-कौन से लॉ को फॉलो करते हैं, जिसमें हम लोगों ने तीन लॉ पढ़ रखे थे, ठीक है। और वो जो तीन लॉ थे वो थे हमारे कम्यूटेटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ठीक है। वो तीनों हम लोगों ने पढ़ लिए, पढ़ रखे थे। अब आगे का जो लॉज हैं कंटिन्यू करते हुए हम लोग इस लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर इसी अच्छे नोट के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग जो ये लॉ देख रहे हैं हमारे सामने क्या लिखा हुआ है, Idempotent Law, ठीक है। ये लॉ क्या कहता है, ठीक है। इसमें दो कंडीशंस हो सकती हैं, पी और पी, क्या आएगा आंसर पी, और पी एंड पी का आंसर पी आएगा। कैसे, अब समझो। सबसे पहले तो आप ये समझो कि कितने कॉलम की आपको ज़रूरत है, कितने स्टेटमेंट इसमें यूज़ हुए हैं। एक ही स्टेटमेंट यूज़ हुआ है पी, भले ही वो दो बार का इस्तेमाल कर किया गया है, पर स्टेटमेंट तो वो एक ही है जो कि पी है। तो कुछ लोग यहाँ पे बहुत गलती कर देते हैं, वो क्या करते हैं कि पी और पी दोनों एक साथ ले लेते हैं, ठीक है। ठीक, साथ लेने में भी कोई बुराई नहीं है, लेकिन इसके बाद वाला जो काम करते हैं वहाँ गलत कर देते हैं। अब वहाँ क्या करते हैं कि जैसे वो दो समझ लेते हैं, अगर ये ट्रू लिया तो ये करते हैं कि true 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 false false, और ये हो जाएगा ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, ठीक है। ये कंडीशंस बनाने लगते हैं जो कि गलत है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि इसका मतलब तो ये हो गया ना कि P यहाँ ये वाला P और ये वाला P एक दो स्टेटमेंट का काम कर रहा है, क्योंकि सारी पॉसिबिलिटी बता रहा है। अब देखो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि अगर एक स्टेटमेंट हमने लिया कि ठीक है कि ब्लड is red, ये स्टेटमेंट ले लिया और ये उस वक्त ये स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है, तो ऐसा ज़रूरी तो नहीं है ना अब वो जो है दूसरा कैसे दूसरी कंडीशन में जाके वहाँ फॉल्स हो जाएगा, हो ही नहीं सकता उसी एक पॉइंट पे उसी क्वेश्चन में कि ब्लड रेड है तो वहाँ पे ट्रू है और एक वही क्वेश्चन में किसी जगह और मैं यूज़ करूँ तो उसको फॉल्स लिख दूँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो ये गलती इसलिए यहाँ पे होती है जिसको आपको नहीं करनी है। तो ये स्टेटमेंट यूज़ होगा एक बार पी करके, ठीक है। अगर आप दूसरा भी पी ले लो, बस दिक्कत क्या है, अगर आप इसको ट्रू लोगे तो ये वाला भी ट्रू ही आएगा, ये अगर फॉल्स है स्टेटमेंट तो ये भी आपका फॉल्स आएगा, that's it, ठीक है। तो ये ही चीज़ आपकी पॉसिबल चीज़ आ जाएंगी, पॉसिबिलिटी यही हो जाएगी कि ट्रू ट्रू के साथ होगा और फॉल्स का फॉल के साथ, ये और वाला है, ठीक है। मैंने बता रखा है यहाँ पे और है और ये एंड है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहाँ पे। अब देखो ध्यान दो, अब क्या चाहिए आपको, पी और पी। अब और में क्या बताया था कि अगर एक भी जो है ट्रू हो जाएगा तो आपका ट्रू आएगा आंसर। देखो यहाँ पे दोनों ही ट्रू है तो आंसर आपका ट्रू आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दोनों फॉल्स हैं तो फॉल्स आ जाएगा क्योंकि एक भी ट्रू नहीं दिख रहा आपको, ठीक। तो अब यहाँ पे देखो ये वाला जो स्टेटमेंट है पी और पी, ये वाला पार्ट है पी के इक्वल होगा। देखो ये Truth table से आप वेरीफाई कर पा रहे हो इस चीज़ को, ठीक है। सिमिलरली ये वाला पार्ट अगर देखो आप तो एक पी आपको चाहिए, दूसरा पी आपको चाहिए, तो ये ट्रू है, इधर भी ट्रू होगा, ये फॉल्स है, ये आपका फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। I hope यहाँ तक क्लियर है। अब आपको क्या करना है, एंड का करना है, पी एंड पी का एक कॉलम बनाना है। अब एंड का मतलब क्या है, अगर दोनों ट्रू हो स्टेटमेंट तभी तो ट्रू आएगा, वरना फॉल्स हो जाता है। अब यहाँ पे देखो टी ट्रू और ट्रू क्या आया हमारा, ट्रू आ गया, फॉल्स और फॉल्स हमारा फॉल्स आ गया। अब यहाँ पे भी देखो पी एंड पी वाला स्टेटमेंट और पी इक्वल है, आप कोई भी पी ले सकते हो, पी तो एक ही है, तो ये आप इक्वल है, तो ये हेंस वेरीफाइड है। इस लॉ को हम कहते हैं Idempotent Law, ठीक है। ये जो ये चौथा लॉ है जो एक स्टेटमेंट फॉलो करता है। अब हम चलते हैं अपने फिफ्थ लॉ पे, देखते हैं कि हमारा फिफ्थ लॉ क्या कहता है। फिफ्थ लॉ है हमारा LawofAbsorption. अभी आपको समझ में आएगा कि एब्जॉर्प्शन क्यों वर्ड यूज हुआ, क्योंकि यहाँ चीज़ें एब्जॉर्ब हो गई। आप खुद ही देखो ये चीज़ हुई, ठीक है, और इसका आंसर आ गया पी, तो ये एब्जॉर्ब हुआ एक तरीके से, पूरा एब्जॉर्ब हो गया, ठीक, एक चीज़ आ गई। यहाँ पे भी वही हो रहा है, इसलिए इस लॉ का नाम LawofAbsorption भी दिया गया है। अब हम लोग देखो यहाँ पर ध्यान से देखो कि कितने स्टेटमेंट है, एक पी दिख रहा है आपको और एक दूसरा क्या है, क्यू दिख रहा है, ठीक। तो एक तो आपको पी दिख रहा है तो पी की ज़रूरत होगी, क्यू दिख रहा है, क्यू की भी ज़रूरत होगी। अब आपको क्या दिख रहा है, एक पी एंड क्यू का कॉलम चाहिए, ठीक है, ये हो गया। अब आप जब ये वाला कॉलम आ जाएगा तो आप उसको पी के साथ क्या कराओगे, और करा दोगे, ठीक, और करा दोगे, तो ये रहा। तो इसका मतलब अगला कॉलम आपको चाहिए पी और, और इस कॉलम का जो आंसर आएगा उसके साथ हम वो कर देंगे, रिजल्टेंट निकाल देंगे अपना, ठीक है। अब इतनी ही चीज़ों की हमें ज़रूरत है, यहाँ पे हमें कोई वेरीफाई नहीं करना है क्योंकि वो तो ऑटोमेटिक हमें प्रूव करने के पी आ जाएगा। तो हम देखेंगे कि यहाँ पे जो चीज़ आने वाली है वैल्यूज़ वो इन कॉलम में जो पी के कॉलम में है वो बराबर होंगी, इक्वल होंगी, ठीक है। देखते हैं क्या आएगा। अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो सारी पॉसिबल वैल्यूज़ क्या हो जाएंगी हमारे पास, क्योंकि यहाँ पे दो स्टेटमेंट है तो मैंने आपको बताया था कि कैसे आपको लिखना है। ये हो जाएगा ट्रू, ट्रू, फॉल्स, फॉल्स।
ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। देखो सारी पॉसिबिलिटीज़ हो गई हैं, इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी पॉसिबल है नहीं है। ये बेस्ट तरीका है, आपको सोचना नहीं पड़ेगा। अगर आपके स्टेटमेंट ज़्यादा हो जाएंगे तब भी, पिछले के वीडियोस लेक्चर में मैंने बता रखा है आपको। अब पी एंड क्यू करना है। एंड का मतलब आपको पता है दोनों में ट्रू है तो ट्रू है, वरना फॉल्स आ जाएगा। ये दोनों में ट्रू है तभी ट्रू आ रहा है, बाकी ये हमारी चीज़ें फॉल्स आने लगेंगी। अब देखो पी मतलब ये वाला जो लाइन है, ये जो लाइन है, और हमें और करना है, मतलब ये वाली जो लाइन है, ये ये वाली लाइन इधर है और पी हमारा कहाँ पे है, ये रहा। इन दोनों जो लाइंस का हमें क्या करना है, और करना है। और का मतलब क्या होता है, अगर एक भी ट्रू हो जाएगा तो ट्रू हो जाएगा, अगर दोनों फॉल्स है तो फॉल्स हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देखो ये ट्रू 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 हो जाएगा, true false true, false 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 और फॉल्स फॉल्स यहाँ पर फॉल्स हो जाएगा। तो आप ध्यान से अगर आप यहाँ पे देखो तो ये वाला जो कॉलम आया आपके सामने और ये पी है, देखो इक्वल दिख रहा है आपको, ठीक है, इक्वल दिख रहा होगा, ठीक। तो ये स्टेटमेंट आपने यहाँ पर प्रूफ कर दी। देखो ये वाला कॉलम और ये वाला जो कॉलम है वो इक्वल आ रहा है, ठीक। अब सिमिलरली इसको भी देख लेते हैं, वैसे करना इजी है पर मैं करके आपको दिखा देता हूँ कि बी क्या है। पर बेस्ट क्या होगा कि मेरे करने से अच्छा है कि आप करो, ठीक। आप करोगे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, लॉ भी आपको क्लियर हो जाएंगे और लॉज याद भी हो जाएंगे अगर आप ऐसे ही चीज़ों को करोगे। तो बेहतर है कि आप करो, ठीक। अगर वीडियो देखने के बाद अगर आपको नहीं आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपकी सेपरेट एक वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा जिसमें आपको ये चीज़ मैं समझा दूंगा। वैसे कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए क्योंकि ये काफ़ी ईजी है। सिमिलरली यही करना है आपको, यही चीज़ यहाँ पर अप्लाई करनी है और आप, आपका हो जाएगा। तो अब हम अपने छठे लॉ की तरफ चलते हैं। तो जो हमारा अगला लॉ है वो है Involution Law. कुछ इस जैसा आपने इलेवन क्लास के चैप्टर सेट्स में पढ़ रखा होगा। उसमें क्या कहते थे कि complement of complement is that original set. अगर सेट का कॉम्प्लीमेंट है और उसका भी कॉम्प्लीमेंट कर दूं तो हमें वो ओरिजिनल सेट मिल जाता है। ये कुछ वैसा ही है कि negation of negation P is that original statement, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें, कुछ चीज़ों की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले तो हमें चाहिए पी, ठीक है। फिर हम उस पी का क्या करेंगे, निगेशन करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ कंप्लीट हो गई हमारी। उसके बाद जो ये आंसर आएगा, मतलब इस कॉलम में जो आंसर आएंगे उसका भी मैं निगेशन करूंगा। तो एक कॉलम हमें इस चीज़ के लिए चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो पी है, एक ही स्टेटमेंट है, या तो वो ट्रू होगा या वो फॉल्स होगा, तभी वो स्टेटमेंट की डेफिनेशन को सेटिस्फाई करेगा। अब यहाँ पे देखो ध्यान से, ट्रू, इसका निगेशन करेंगे तो फॉल्स हो जाएगा, फॉल्स का निगेशन हो जाएगा ट्रू। फिर से उसका अगर हम निगेशन करें, इस चीज़ का निगेशन करना इस कॉलम का, तो फॉल्स का हो जाएगा ट्रू और ट्रू का हो जाएगा फॉल्स। तो आप देखो ये वाला जो कॉलम है इस वाले कॉलम के साथ मैच खाता है और ये जो लॉ है ये सेटिस्फाई हो गया truth table से, ठीक है। इसी को Involution Law के नाम से भी जाना जाता है। अब हम लोग अपना सातवां लॉ देखते हैं वो क्या कहता है। सातवां जो हमारा लॉ है वो है Complement Law. कॉम्प्लीमेंट एक वर्ड है, वो भी आपने सेट्स में पढ़ रखा है। अगर देखो ये ए का कॉम्प्लीमेंट हुआ, ठीक है, इसी को बोलते थे ना ए का कॉम्प्लीमेंट, तो आ, इसीलिए ये जो लॉ है ये Complement Law के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पी जो statement हम लेंगे और उसका जो कॉम्प्लीमेंट होगा उसके साथ हम लोग चीज़ों को खेलेंगे, एंड के साथ और और के साथ, ठीक है। अब देखो वो जो statement है अगर उसका निगेशन को मैं कर देता हूँ और तो ट्रू आ जाएगा, और वही statement उसके निगेशन के साथ एंड करा दूंगा तो फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। I hope clear है यहाँ तक। अब truth table देखो, यहाँ पे क्या चाहिए आपको, पी चाहिए होगा, ठीक, निगेशन पी चाहिए होगा, उसके बाद पी और निगेशन पी चाहिए, ठीक है। ये टी नहीं चाहिए, टी का मतलब है ट्रू। तो आप देखोगे कि ये जो ये कॉलम होगा इसके अंदर सारे ट्रू आएंगे और ये वाला जो कॉलम होगा इसमें सारे फॉल्स आए जाएंगे। इसमें आपको क्या चाहिए, पी निगेशन पी, और आपको क्या चाहिए, पी एंड निगेशन पी, ठीक है। इसमें और चाहिए था, इसमें एंड चाहिए था। अब यहाँ पे आप देखो क्या हो जाएगा, पी हमारा एक statement है, या तो वो ट्रू होगा या तो वो फॉल्स होगा, इसका निगेशन फॉल्स और ये ट्रू हो जाएगा। और इस कॉलम और इस कॉलम का मुझे और करना है, और का मतलब अगर एक भी ट्रू मिल गया तो ट्रू है। तो अब ध्यान से देखो ये ट्रू आ गया, तो देखो इस कॉलम को ये ट्रू आ रही है, पूरी लाइन ये ट्रू आ रही है, तो ट्रू है यहाँ पे देखो, हेंस वेरीफाइड हो गया। अब यहाँ पे ध्यान से देखो ये है ट्रू फॉल्स, ट्रू का निगेशन फॉल्स, फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, और एंड का मतलब है अगर दोनों ट्रू है तभी ट्रू है, वरना फॉल्स हो जाएगा। तो ये देखो यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। अब इस कॉलम को देखो एफ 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 दिख रहा है, मतलब फॉल्स दिख रहा है, तो ये वाला जो कॉलम आएगा टोटली फॉल्स आपको देखने को मिल रहा है। अब काफ़ी सिंपल था ये वाला लॉ। अब हम अपने एट्थ लॉ की तरफ चलते हैं, देखते हैं वो क्या कह रहा है। तो देखो ये है हमारा एट्थ लॉ, इसमें हम टी के साथ ऑपरेशन करेंगे, ट्रू के साथ। अब देखो पी को मैंने टी के साथ ऑपरेशन कराया है और एक बार और कराया है, एक बार और के साथ कराया है, एक बार एंड के साथ कराया है, देखते हैं क्या आता है। पी हमारा एक statement है और एक कॉलम होगा टी का, मतलब ट्रू वाला कॉलम होगा, ठीक है। ये हो जाएगा हमारे पास कॉलम और ये हो जाएगा पी और टी। अब देखो जो एक statement है या तो वो ट्रू होगा या तो वो फॉल्स होगा, और ट्रू के कॉलम में तो सिर्फ ट्रू ही आपको दिखेगा, ठीक। अब और करेंगे तो ट्रू ट्रू का ट्रू और फॉल्स ट्रू का ट्रू, तो आप देखो यहाँ पे ट्रू आ रहा है, ये कॉलम ट्रू आएगा। इसी तरीके से इसमें भी आपको देखो इसी में ऐड कर देता हूँ, पी और एंड टी चाहिए। पी यहाँ पे मैं लिख चुका हूँ, टी यहाँ पे मैं लिख चुका हूँ, एंड का मतलब दोनों ट्रू, तभी ट्रू आएगा। और यहाँ पे एक ट्रू है एक फॉल्स है, तो यहाँ पर फॉल्स आ जाएगा। तो आप देखो इस स्टेटमेंट को, ये क्या आ रहा है, पी एंड टी, क्या आएगा, पी आएगा, मतलब पी पे सब कुछ डिपेंड कर जाएगा। जैसा पी होगा वैसे ही टी के साथ ऑपरेशन करके वही रिजल्ट आएगा, मतलब टी पे कुछ नहीं डिपेंड करेगा अगर एंड के साथ आप करोगे पी को। ध्यान से देखो, क्योंकि पी ही आ जा रहा है, तो देखो यहाँ पे पी आ रहा है, देखो ट्रू फॉल्स ऑफ पी है ये देखो, ठीक है। तो ये आपका एट्थ जो रूल था, जो लॉ था, जो स्टेटमेंट सेटिस्फाई करते हैं ऑपरेशन टी के साथ, वो हमने देख लिया। देखते हैं नवा हमारा क्या कहता है। नवा, अब जो हमारा नाइन्थ लॉ था वो क्या कहता है, एफ के साथ हमें करना है ऑपरेशन। जैसे हमने टी के साथ किया ट्रू के साथ, वैसे एफ फॉल्स के साथ करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमें क्या चाहिए, एक फॉल्स चाहिए, पी चाहिए और एक एफ और पी चाहिए, ठीक है, ओके। और इस वाले में हमें एक एफ चाहिए था जो कि यहाँ पर है, पी चाहिए था यहाँ पे है, तो एक कॉलम यहाँ पे मैं बना देता हूँ, इसी में दोनों समझ जाओगे, एफ एंड पी का। अब किसी किसी के मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि आपने ट्री जब टू था, सॉरी टी था ट्रू, वो आपने बाद में लिखा था, पर एफ वाले में आपने पहले लिख दिया, तो उसमें कोई बात नहीं है, आप इस चीज़ को पी एंड एफ भी लिख सकते हो। मैंने सबसे पहला लॉ यही बताया था, कम्यूटेटिव लॉ। तो ये कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करते हैं तो कोई बात नहीं है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फॉल्स के कॉलम में तो सिर्फ फॉल्स ही आएगा, और ये तब तक आप लिखोगे जब तक आपको ज़रूरत पड़ेगी। जैसे एफ हमारा ट्रू हो सकता है या फॉल्स हो सकता है, दो ही चीज़ें हो सकती हैं, तो दो ही तक मैंने यहाँ पे लिख के छोड़ दिया है। तो यहाँ पे ये ट्रू हो जाएगा और ये फॉल्स हो जाएगा। अब अब मैं और लगाऊंगा तो ये हो जाएगा ट्रू, ये हो जाएगा फॉल्स, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये ट्रू फॉल्स आ रहा है, ये बेसिकली है क्या आपका पी, देखो यहाँ पे पी आ रहा है, तो इसका मतलब अगर ट्रू के साथ आप करोगे तो एंड में पी आएगा, पर अगर आप फॉल्स के साथ करोगे तो पी तभी आएगा जब आप और लगाओगे, ठीक है। और यहाँ पे आप देखते हो, देखो फॉल्स आना चाहिए, देखो यहाँ पे एफ एंड पी करना है, इनका एंड करना है, दोनों में ट्रू होगा तभी ट्रू होगा, वरना ये फॉल्स है हमारे, फॉल्स, ठीक है, ये फॉल्स। तो देखो इस कॉलम में क्या आ रहा है, फॉल्स आपका, तो ये सेटिस्फाई हो गया। अब जो टेंथ लॉ है, जो कि हमारा आज वीडियो का आखिरी लॉ भी है और सारे लॉज का ये आखिरी लॉ भी है और प्लस बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है। अब देखो ये इंपॉर्टेंट लॉ क्या नाम से जाना जाता है, तो वो लॉ है हमारा DeMorgan'sLaw. इसके बारे में भी आपने इलेवन क्लास में पढ़ रखा है स्टार्टिंग में, ठीक है, सेट्स चैप्टर में। अब देखो ये लॉ कुछ दिखने में कैसे हैं, अब याद करो मैंने जो है सेट चैप्टर में आपने क्या पढ़ा है, ए एंड बी जब आप पढ़ते थे, ए एंड बी और उसका कॉम्प्लीमेंट लेते थे तो क्या हो जाता था, ए का कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, और अगर बी ए यूनियन बी होता था और उसका कॉम्प्लीमेंट करता था तो क्या आता था, ए का कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट। तो कुछ इस जैसा ही है यहाँ पे, देखो ये एंड का काम कर रहा है और ये और का काम कर रहा है, तो ये वही चीज़ है। आप देखो ध्यान से, देखो पी ये हो गया पी, हाँ, और ये हो गया और क्यू, तो ये कुछ इस जैसा है, उसका निगेशन हुआ है, कॉम्प्लीमेंट हुआ है, तो ए का कॉम्प्लीमेंट मतलब पी का निगेशन हुआ है, बी का कॉम्प्लीमेंट मतलब क्यू का निगेशन हुआ है, और ये इंटरसेक्शन मतलब यहाँ पे ये क्या काम कर रहा है, एंड का, एंड का काम कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या क्या चाहिए, दो, दो स्टेटमेंट है, एक है आपके पास पी, एक है आपके पास क्यू, और उसके बाद आपको क्या करना है, पी और क्यू चाहिए। उसके बाद जो पी और क्यू आएगा उसका हमें निगेशन चाहिए होगा, ठीक है। ये सब कुछ यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो गया, लेकिन अब यहाँ पे भी कुछ चीज़ें हैं, तो हमें अब निगेशन पी भी चाहिए, निगेशन क्यू चाहिए, और हमें चाहिए पी एंड निगेशन क्यू, ठीक है। आई होप यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है कि हमें क्या क्या चाहिए, ठीक। अब किसी को भी कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, अगर उसने हमारा लेक्चर स्टार्टिंग से वो देखे जा रहा है, Truth table सब कुछ देख रहा है, तो वो उसको कोई दिक्कत नहीं होगी इस चीज़ को बनाने में। अब यहाँ पे देखो ये क्या है, पी, तो ये true true false false, true false true false. अब हमें चाहिए और, दोनों में किसी एक में ट्रू मिल जाएगा तो ट्रू होगा, तो ये हमारा ट्रू हो गया, ये लास्ट वाला फॉल्स हो गया। निगेशन करना है तो ट्रू का हो जाएगा फॉल्स और फॉल्स का हो जाएगा ट्रू। पी का निगेशन करना है मतलब false false true true. Q का करना है तो हमारे पास फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू। अब इन दोनों का हमें क्या करना है, एंड करना है, तो false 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 true false true false false और ट्रू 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 आएगा। अब आप देखो इस कॉलम को देखो यहाँ पे ध्यान से, इस कॉलम को देखो इसका निगेशन, और इस कॉलम को देखो लास्ट वाले का, ये दोनों ही क्या हैं, दोनों ही हमारे, क्योंकि ये दोनों कॉलम इक्वल हैं, ठीक है। सिमिलरली ये जो बी पार्ट है ये भी आपका हो जाएगा, ऐसे ही कॉलम है, इसमें आपको क्या ज़रूरत होगी, पी की ज़रूरत होगी, ठीक है, क्यू की ज़रूरत होगी, और इस कॉलम में जो और लगा और लगाया मैंने, आप एंड लगा देना, उसके बाद उसी जो एंड का है उसका निगेशन कर देना, निगेशन पी आपको चाहिए ही होगा, निगेशन क्यू भी आपको चाहिए होगा, निगेशन पी यहाँ पे एंड किया हुआ है क्योंकि एंड था तो आप और कर देना और आके साथ आ जाएगा और ये सिंपली हो जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस में इसका यूज़ देखने को मिला है। जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको बुक्स में, जहाँ भी जो भी बुक्स में आपको मिलेगी एक्सरसाइज, उसमें इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया हुआ है, ठीक है।
तो इसी के साथ ये वीडियो कंप्लीट होता है। फिर मिलेंगे आपसे एक अगली नेक्स्ट अच्छी एक वीडियो लेक्चर में, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।